वस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत चारों तरफ से इस वक्त एक ही आवाज सुनाई दे रही है भोले बम भोले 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 एक अनुमान के मुताबिक इस साल चार करूर शिवभक्त हरी दवार से गंगा जले कर अपने देवालियों में अर्पित करेंगे यह संक्या और भी ज्यादा हो सकती है हरी दवार से मेरत और दिल्ली तक के रास्तों में शिवभक्ती हिलोरे ले रही है अब कोई राम नहीं, कोई श्याम नहीं, सिर्फ और से भोले भोले बम पूरे रास्ते कामणियों की सुविधा वे सेवा के लिए भक्तो द्वारा शिविड लगाये गये हैं सिवाया टोल प्लाजा पर राज्यमंत्री सुनील भराला वे भाच्पा किसान मोर्चा के छेत्रे कोशाध्यक अजे भराला द्वारा 22 वा विशाल कामण शिविड लगाया गया है यहां प्रसाद के साथ ही चिकित सा सेवा भी कामणियों को उपलक्त कराई जा रही है इस मौके पर फर्स्ट बाइट टीवी ने शिविसंचालक भाच्पा किसान मोर्चा के छेत्रे कोशाध्यक अजे भराला से वार्ता की तो उन्होंने यह कहा अजे जाए है उनके संचल में से चलता है और हम बहुत सारी लोग करेब दो सो से अधीत लोग हम यह जो परकास्वती चीवन सेवा के अनुगाया है और भागवान संकरना भरोतार करते हैं और भागवान मानते हैं और भागवान हमारे हैं और सानातन धनम का बहुत बड़ा अपना में पुरे विस के अंदर दो है तो बाइस वा सीवर हमारा यह है दिकों चिकश्चा की वहस्ता हमारे है स्वास के अंदर लगा है बोजन का परसासन समझने में चूप कर जाता है यह सनातन का बहुत बढ़ा पर्व है यह कावड मेला और जब से यह कावड आती है भगवान परसुराम जी पहली कावड लेगा आए थे तब से बरता है हर साल कावड यह बढ़ता है लेकिस समालने में परसासन के हाथ पर खूल जाते हैं यह सनातन का बेश है सनातनी इसे हमाप सारे मेले को खुट समाल लगा आते हैं अगर उनके ओपर छोड़ दें कावड यह बढ़ता है जितने चार करोर लोग से अब लगे है तो सब लोग चीतरों सेवा चल लेते हैं इस खबर में फिल हाल इतना ही आप देखते रहें फॉस्ट बैट टीव